Yes everyone, a very very good evenings to all my CA students. Hope you are doing well and hoping so your preparation for upcoming November 23 CA examination is going good. Har Har Mahadev की जय, जय शिव शंकर शंभू। कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखा करें इस चीज़ को, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए बताता हूँ आपको एक बहुत अच्छी न्यूज़, एक Good News आप सभी के साथ शेयर करता हूँ। पहले भी काफ़ी वन वीक पहले भी एक वीडियो मैंने आपके साथ शेयर करी थी, उसी को मैं कंक्लूड करने जा रहा हूँ आज, और वो वीडियो भी आप देख लेना। मैं उसका लिंक दे दूँगा आपको अपने वीडियो के एंड में, उसका भी लिंक दे दूँगा और वो आप ज़रूर चेक करिएगा। तो जितने भी इंटरमीडिएट फाउंडेशंस और जो भी आपके फाइनल वाले स्टूडेंट्स हैं, अपने रेलेवेंट अटैम्प्ट देने जा रहे हैं नवंबर 23 और दिसंबर 23 फॉर फाउंडेशन। अपने जो भी आपका अटैम्प्ट है वो लास्ट अटैम्प्ट है आपका नवंबर 23 में as per the existing scheme, और Icai यहाँ पे लीनियंट होने जा रहा है, राइट। आपको अगर सर आप कैसे बता देते हो Icai के नोटिफिकेशन से पहले या फिर Icai की जो इन्फॉर्मेशन है वो कैसे आपको मिलती है? डेफिनेटली मैं पब्लिकली चीज़ों को डिस्क्लोज नहीं कर सकता, this is my limitation, right, आपको ये भी पता होनी चाहिए। लेकिन ये ज़रूर चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, Icai यहाँ पे लीनियंट बनने जा रही है नवंबर 23 में। आपकी जो पेपर है, राइट, पेपर एक एवरेज लेवल पे पूछे जाएंगे आपसे, और एक गोल्डन चांस है आपके पास एग्जाम को क्रैक करने का। और इस इस अटैम्प्ट को तो बस ये समझ के चलना कि आपका सीए में लास्ट अटैम्प्ट मानना अपने को। अगर आप इंटर में है तो दोनों ग्रुप निकालने की कोशिश करना, और फाइनल में है तो अगर दोनों ग्रुप पेंडिंग है तो दोनों ग्रुप के लिए कोशिश करना, और अगर एक ही ग्रुप है आपका तो एक ही ग्रुप में आपको जी जान लगा देनी है, because Icai lenient होने वाली है। और आपकी परसेंटेज जो है, आपकी जो यहाँ पे रिजल्ट परसेंटेज है बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाली है, क्योंकि Icai यहाँ पे जो सेंट्रल काउंसिल मेंबर्स हैं और फिर जो भी हैं जिनसे मेरी मतलब रहती है बात, मैं उनसे बात डिस्कशन करता रहता हूँ कि Icai जिस हिसाब से ट्रांजिशन स्कीम नहीं लेके आई तो सर उसमें क्या इंपैक्ट आएगा नवंबर 23 में। डेफिनेटली वो आपको एक लिबर्टी देंगे, और एक लिबर्टी इस तरह का है कि आपको निकालने का पूरा कोशिश है Icai का। आप बस अपनी मेहनत पे विश्वास रखिएगा, आपको मेहनत में कहीं से ही कहीं से भी कहीं तक भी आपको क्या नहीं करनी है, आपको कमी नहीं करनी है। और मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो चीज़ें मेरे को पता लगती हैं, डेफिनेटली मैं चाहता हूँ कि आप सभी स्टूडेंट्स के पास ये बात पहुँचे और आप भी अपनी पूरी तरीके से जान झोंक दें अपने इस अटैम्प्ट के अंदर नवंबर 23। और this is the last attempt as per the existing scheme. इसके बाद मई 24 में तो आपको पता ही है जैसा भी आए, न्यू कोर्स प्रैक्टिकल ओरिएंटेड होने वाला है, पूरा प्रैक्टिकल अप्रोच आपको आना चाहिए, तभी जाकर के आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। मेरा ये डिमोटिवेशन नहीं है, लेकिन यस मई 24 इटसेल्फ से भी न्यू कोर्स में भी परसेंटेज हाई रहेंगी, जैसे कि लाइकवाइज आपने 2017-18 के अंदर जब न्यू कोर्स आया था तब ये चीज़ हुई थी। Thank thanks a lot, thanks for watching this video, hope you found this video is very informative. और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, press the bell icon. Thank thanks a lot, thanks for watching this video.